नमस्ते दोस्तों, Sutapa Today's special में सभी का स्वागत है। आज देखिए हम क्या बना रहे हैं, आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। आप लोग घर में बनाइए, कम से कम दाम में घर में बैठ के बना के खाइए। हम आज बनाने जा रहे हैं गार्लिक grill chicken. प्लीज़ इसको देखिए, share कीजिए, comment कीजिए, subscribe कीजिए। तो सबसे पहले हम लेंगे कुछ लहसुन के कलियाँ। इसमें लहसुन ज़्यादा से ज़्यादा लगेगा। आप लोग देख सकते हैं कि हम कैसे काट रहे हैं इसको, कीमा करके काट लेते हैं। इसमें लहसुन थोड़ा ज़्यादा लगता है क्योंकि ये हो रहा है grill garlic chicken. तो आप लोग देख ही सकते हैं हम कैसे काट रहे हैं। सबसे पहले हम चिकन को ले लेंगे। देखिए दो बेस्ट पीसेस लिए हैं हम, इसको हम बाज़ार से ही कटिंग करके लाया था। अभी इसके ऊपर हम देंगे नमक स्वाद अनुसार, आप लोग देख लीजिए। और उसके ऊपर फिर से हम देंगे काली मिर्च पाउडर। ऐसा दीजिएगा थोड़ा ये स्पाइसी होगा। अभी आप लोग देख लीजिए तावा को गरम करके हम बटर दे दिया। और बटर ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि ये पूरा बटर में ही बनेगा। अभी हम सॉस बनाएंगे। हम ले लिया रेड चिली सॉस और डार्क सोया सॉस, इसको हम मिक्स कर लेंगे। साइड में रख देते हैं। अभी हम जो चिकन था उसको कॉर्नफ्लावर में इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छा से कॉर्नफ्लावर लगा लेंगे कि पूरा ड्राई हो जाए। अभी वही बटर के ऊपर हम चिकन को रख देंगे। अब दूसरा जो पीसेस है उसको भी हम सेम तरीका से तवा के ऊपर रख देंगे। आप लोग कम से कम खर्चा में घर में बना लीजिए। अभी हम वो जो सॉस बना के रखा था उसके ऊपर हम ब्रश से लगा लेंगे कि कोई भी जगह छूट ना जाए। देख लीजिए हम पूरा लगा लिया और उसके ऊपर हम थोड़ा बटर भी दे दिया। देख लीजिए आप लोग, हम फिर से इसमें बटर ऐड करेंगे। फिर उसके बाद जो गार्लिक रेडी करके रखा था वो दे देंगे। अभी गार्लिक जब तक ब्राउन नहीं हो रहा है थोड़ा सा हम इसको मिक्स करेंगे। देखिए गार्लिक ब्राउन हो गया। अभी इसके ऊपर हम दे देंगे एक चम्मच हनी। अभी गार्लिक और हनी को मिक्स कर लेते हैं थोड़ा, उसके बाद चिकन को पलट देते हैं। देखिए आप लोग उल्टा साइड में भी ब्राउन हो गया।
आप लोग घर में बनाइए। फास्ट फ़ूड में जाके बहुत पैसा खर्चा होता है। फास्ट फ़ूड खाने का इच्छा करता है, लेकिन पैसा बहुत लगता है। उल्टा साइड में भी हम सेम तरीका से सॉस लगा लेंगे। आप लोग देख लीजिए, चिकन थोड़ा बहुत पक गया है। आप लोग देख लीजिए, ये हो गया है। अब हम दूसरा तरीका से फिर से पलट देंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। लग रहा है ना रेस्टोरेंट जैसा। घर में बैठ के आप रेस्टोरेंट का मज़ा लीजिए। और प्लीज़ मेरा वीडियो आप लोग देखिए, आगे से हम और अच्छा अच्छा वीडियो देंगे। आप लोग देख लीजिए, पूरा वीडियो देखिए। अभी चिकन को हम प्लेट में उतार लेंगे। अभी हम तावा को गरम करके उसमें डाल देंगे बटर। बटर पिघल रहा है। अब इसमें दे देंगे red, green, yellow bell pepper, प्याज और स्वीट कॉर्न। इसको हम थोड़ा मिक्स कर लेंगे हल्का से। अब इसके ऊपर हम डालेंगे काला नमक, काली मिर्च पाउडर और चाट मसाला। अब इसको थोड़ा सा हम टॉस कर लेते हैं एक मिनट के लिए। हो गया। अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। देख लीजिए, रेडी हो गया grill garlic chicken. इसके ऊपर हम थोड़ा सा स्प्रिंग ऑनियन डाल देंगे। Thank you, like, comment and share.